हेलो दोस्तों, नमस्कार, हरे कृष्णा, स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। दोस्तों nba के बारे में बात करेंगे, इंडियाना वर्सेस बोस्टन के बीच जो मुकाबला होने वाला है उसके बारे में, ठीक है। आज दोस्तों दो ही मुकाबला, कल रेस्ट था, आप लोगों को पता होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इंडियाना की बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पे दो प्लेयर्स का अभी जीटीडी चल रहा है, यानी कि गेम टाइम डिसीजन, ठीक है। दो प्लेयर्स इंजर्ड है यहाँ पे, टाइलस हेलबर्टन और दोस्तों आपको यहाँ पे जो ओबे टोपिन देखने को मिलेगा वो वो दोनों प्लेयर्स दोस्तों अभी इंजरी रिपोर्ट में उसका नाम है और लास्ट का गेम दोस्तों मिस किया था इंजरी की वजह से यहाँ पे टाइलस हेलबर्टन ने, ठीक है। तो इसका न्यूज़ आपको आना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों इंडियाना के बाकी के प्लेयर्स की बात करूँ तो यहाँ तो कोई स्टार्ट नहीं करेगा, आपको ब्रूस ब्राउन और बडी हिल दोनों आपको स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद पावर फॉरवर्ड की बात करूँ तो ओबे टोपिन, जहाँ पे मैंने बोला आपको कि अगर वो ठीक होगा तो वही दोस्तों आपको स्टार्ट करता हुआ देखने को मिल जाएगा। और सेंटर में आपको माइल्स टर्नर देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बोस्टन में दोस्तों क्रिश्चियन पोर्जिंगस नहीं खेलने वाला, बाकी कोई भी इंजरीज नहीं है। यहाँ पे दोस्तों होलिडे है, डेरिक वाइट है, ब्राउन है, उसका जैसन तैतम है, ये सारे प्लेयर्स आपको स्टार्टिंग लाइफ में देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों लास्ट के दोनों मुकाबले जो यहाँ पे जो है मायामी के खिलाफ ही खेले थे, यहाँ पे इंडियाना पेसर्स ने लास्ट मुकाबला दोस्तों जीता था, लेकिन सेकंड लास्ट मुकाबला हार गए थे। इसमें दोस्तों जो उसका मेन प्लेयर है टाइलस हेलबर्टन वो नहीं खेला था, फिर भी वो जीते थे, क्योंकि दोस्तों काफ़ी सारे ऐसे प्लेयर्स थे जिसने अच्छा काम किया था। सबसे पहले तो ब्राउन ने तीस पॉइंट डबल डबल टर्नर का, फोर ब्लॉक के साथ बाईस पॉइंट दोस्तों ओबे टोपिन, बाकी दोस्तों यहाँ पे ग्यारह आशीष नेम्बाड़ का, टीजे मैकॉनेल का भी डबल डबल और बेंच से यहाँ पे तीन अच्छे तरीके से प्लेयर्स खेल गए थे। लेकिन सेकंड लास्ट गेम की बात करूँ तो उसमें टाइलस हेलबर्टन का डबल डबल अभी दोस्तों nba में लीड कर रहा है असिस्ट में, ठीक है, आपको पता ही होगा टाइलस हेलबर्टन। तो यहाँ पे ओबे टोपिन काफ़ी अच्छा काम कर रहा है लास्ट के दोनों गेम से, ठीक है। ब्रूस ब्राउन का परफॉर्मेंस है, बट हिल कुछ खास नहीं खेल रहा, लेकिन कभी भी ब्लास्ट कर सकता है, ऐसा वो खिलाड़ी है। इस सीजन दोस्तों माइल्स टर्नर भी कुछ खास नहीं खेल रहा। बाकी बेंच से आप प्लेयर्स चेक कर सकते हो। अभी आपको बास्केटबॉल में विनिंग करनी है, वो भी बिल्कुल फ्री में। हमारा काम है भाई लोग, पहले सुन लीजिएगा, हमारा काम है आपको विनिंग कराना। यहाँ पे दोस्तों ये, ये कल तो रेस्ट था, इसलिए दो तारीख की विनिंग मैंने आपको बताई है, ठीक है। उसका फर्स्ट दिसंबर की विनिंग ऐसा आप दोस्तों देख सकते हो। यानी कि दोस्तों हम इसी तरीके से आपको विनिंग कराते रहते हैं, जिसमें दोस्तों बहुत हार्ड वर्क लगता है। इसमें दोस्तों एनालिसिस करना पड़ता है, चेक करना पड़ता है, टीम बनानी पड़ती है, फिर आपको दोस्तों रिजल्ट इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको इसी तरीके से प्रॉफिट करना है तो नीचे लिंक दे रहा हूँ मैं सेम टेलीग्राम चैनल का, जिसमें दोस्तों आपको बास्केटबॉल के गेम कवर करते हैं हम, ठीक है। तो ज़रूर ज्वाइन करिएगा। जैसे आप हमारी ये वीडियो देख रहे हो, आपको यहाँ पे मोर दिख रहा होगा, बस आपको उसको दबा देना है, आपको लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का।
अभी बोस्टन सेल्टिक्स की बात करूँ लास्ट गेम की, दोस्तों लास्ट गेम में क्या हुआ था यहाँ पे चेक करते हो दोस्तों, हाफ टाइम जब हुआ था तब लीड कर रहे थे वो यहाँ पे फिलाडेल्फिया, लेकिन जस जैसे ही फुल टाइम हुआ यानी कि मैच खत्म हुआ तो बोस्टन ये गेम जीत गया था, क्योंकि दोस्तों ऑलराउंडर उसका काम रहा था। इससे बेंच से हाउजर है, प्रिचर्ड है, बाकी कोई खास प्लेयर्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। इसमें से भी दोनों के दोनों जो है सारे मैचेस नहीं चलते, कभी फ्लॉप होते हैं, ठीक है। तो उसकी स्टार्टिंग लाइनअप जो है ना वो बहुत ही खास है भाई लोग। मैं दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ब्राउन यहाँ पे बीस पॉइंट के चार स्टार चार स्टील इक्कीस सात चार का बाउंस यहाँ पे तैतम ने दिया था, वाइट ने भी इक्कीस छः का काम किया था, पाँच असिस्ट भी स्कोर किए थे। वॉरफोर्ड का बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस है, हॉलीडे का तेरह छः का काम हॉलीडे का रहा था। तो यानी कि सेकंड लास्ट गेम की भी बात करूँ तो इसमें क्या था, वन साइड तरीके से शिकागो बुल्स को रहा था, लेकिन इसमें क्या है भाई लोग कि इसमें दोस्तों जो उसके स्टार्टिंग लाइफ है वो भी अच्छी तरीके से, बहुत ही अच्छी तरीके से चली थी, लेकिन उसके बेंच से आके भी दोस्तों जो दो हाउजर और पिचर उससे भी कहीं अच्छा चल गए थे, बेंच से आके काफ़ी अच्छा वो काम कर गए थे, ठीक है। अभी दोस्तों ड्रीम इलेवन टीम की बात कर लेंगे तो सबसे पहले अगर टाइलस हेलबटन खेलते हैं तो मैं उसको लूँगा और उसको स्टार प्लेयर बना दूंगा। मैं स्मॉल लीग की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको इस तरह से आप फॉलो भी कर सकते हो। तो टाइलस हेलबटन खेलेगा तो उसको मैं ज़रूर लूँगा। शूटिंग गार्ड सेक्शन में दोस्तों आपके लिए पास दो ऑप्शन अवेलेबल है। तेरह क्रेडिट में दोस्तों आपके पास डेरिक वाइट भी अवेलेबल है और तेरह क्रेडिट में आपके पास जू हॉलीडे भी अवेलेबल है। तो इसमें दोस्तों इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पहली बात मेरी ध्यान से सुनिए, आपको क्या करना है, अगर ब्राउन का कॉम्बिनेशन ट्राई करना है हेलीबर्टन से तो दोस्तों दोनों में से कोई आप शायद दोनों को ट्राई कर सको, ठीक है। लेकिन जब दोस्तों तैतम के साथ कॉम्बिनेशन ट्राई करना पड़ेगा आपको तो दोनों में से किसी एक को आपको ड्रॉप करना पड़ेगा, ठीक है। आगे मैं आपको इसके लिए बताऊंगा। तो सबसे पहले हम उसी के कॉम्बिनेशन के बारे में बात करेंगे, हम जैसन तैतम लेंगे, ठीक है। तो स्टार प्लेयर हमारा हो गया यहाँ पे हेलबटन, वाइस कैप्टन हो गया हमारा यहाँ पे जैसन तैतम, ठीक है। तो सेंटर की बात करूँ दोस्तों पंद्रह पॉइंट फाइव क्रेडिट मुझे बहुत ही ज़्यादा लग रहे हैं टर्नर का, इसीलिए मैं उसको ड्रॉप करूँगा और मैं यहाँ पे होल हॉरफोर्ड को ले लूँगा। आपको भी ऐसा करना है, काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। उसके बाद ओबे टोपिन अगर कल खेलता है भाई लोग को बहुत ही अच्छी पिक हो जाएगा आठ पॉइंट पाँच क्रेडिट में, एट पॉइंट फाइव क्रेडिट में, तो ज़रूर मैं उसको लूँगा। अगर याद रखना मेरी बात, पहली नोटिस आप ये करना, अगर कुछ भी चेंजेस होता है या तो ओबे टोपिन आउट होता है या दोस्तों टाइलस हेलबटन आउट होता है, तो याद रखना टीम अपडेट करके मैं टेलीग्राम चैनल पे सेंड करूँगा, उसको आपको फॉलो करना है बस, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पे दोस्तों स्मॉल फॉरवर्ड से स्टार्ट करें, सॉरी भाई लोग वीडियो को पॉज करना पड़ा था, थोड़ा कुछ काम आ गया था, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ब्रूस ब्राउन है, बडी हिल है, ठीक है। और ब्राउन को ऑब्वियसली हम ड्रॉप करेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे तेतम को लिया है, अगर दोनों को एक साथ लेंगे तो क्रेडिट इश्यू आएगा, इसीलिए उसको ड्रॉप करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों ब्राउन सेफ पिक मेरे को लग रहा है, तो अभी मैं ब्राउन को लूँगा। यहाँ पे दोस्तों आपके पास वाइट है और यहाँ पे दोस्तों क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है कि अगर हम वाइट को लेते हैं तब हम यहाँ पे दोस्तों बडी हिल को भी ले सकते हैं, हाउजर को भी ले सकते हैं, और जीरो पॉइंट फाइव क्रेडिट की कमी पड़ रही है, वरना दोस्तों वाइट की जगह इसी तरीके से ऑलरेडी फिट बैठ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्रीव्यू भी देखने को मिल जाएगा, जिसमें स्टार प्लेयर वाइस कैप्टन तो ऑलरेडी मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है।
बाकी दोस्तों दूसरे कॉम्बिनेशन के बारे में बात कर लेंगे जिसमें आपको ब्राउन ट्राई करना है। तो उसमें क्या करना है, टाइलस हेलबटन भी रहेगा, ब्राउन भी रहेगा, लेकिन इसमें अभी तेतम नहीं रहेगा, ठीक है। यहाँ पे ओबिटोपिन ज़रूर रहेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हॉरफोर्ड रहेगा, यहाँ पे वाइट भी रहेगा, यहाँ पे हॉलीडे भी रहेगा। उसके बाद अठारह क्रेडिट बचे तो अठारह क्रेडिट में दोस्तों हम शायद शायद यहाँ पे बड़ी हिल को ड्रॉप करके ब्रूस ब्राउन को ले, और साढ़े सात क्रेडिट यहाँ पे तो जो ऑप्शन था हाउजर वाला है, लेकिन इसमें एक और ऑप्शन खुल जाएगा, हाउजर का ऑप्शन खुलेगा और मैकनल का ऑप्शन खुलेगा। लेकिन मैं यहाँ पे हाउजर को लूँगा क्योंकि काफ़ी सारा अच्छा वो खेल रहा है इसकी वजह से, ठीक है। इस तरीके से आपको प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। अगर दोस्तों इसमें कुछ चेंजेस होते हैं, लेकिन ये थोड़ा बहुत रिस्की टीम है जिसमें स्टार पर दोस्तों आप यहाँ पे हेल बटन को रख सकते हो, वाइस कैप्टन के लिए आपको ब्राउन मिल रहा है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये दो अच्छी जो आपके लिए पिक्स अवेलेबल थी टीम की वो मैंने आपको बता दी है। बाकी दोस्तों मॉर्निंग में जो कुछ भी अपडेट आएगा वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मैं सेंड कर दूंगा। अभी ग्रैंड लीग की बात करें तो ग्रैंड लीग में दोस्तों बड़ी पिक तो ऑब्वियसली यार टाइनर के अलावा और कोई बड़ी पिक्स है नहीं भाई लोग, ठीक है। टर्नर बहुत ही अच्छी ग्रैंड लीग की पिक्स होने वाला है, यहाँ पे कोई उतनी अच्छी पिक्स नहीं है भाई लोग। यहाँ पे अभी एक और बात है, लेकिन वो जाने दीजिए क्योंकि अगर मैं और बताऊंगा आपको तो और कंफ्यूज होंगे आप, ठीक है। इसी की वजह से मैं आपको नहीं बता रहा हूँ क्योंकि दोस्तों लास्ट गेम में जितना समय मिला था नेमार को उतना समय मिल सकता है अगर हेल बटन ना खेला तो। अगर वो खेलेगा तो ये बेंच से जाएगा खेलने के लिए और उसको सम, कम समय मिलेगा इसको, और ये जो मकनल है दोनों को कम समय मिलेगा खेलने के लिए, ये आपको नोट करना है बस, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही है भाई लोग, bye bye, take care, Hare Krishna.